तो वही दिलिम में चुनाव आयोग से बीजेपी डेलिगेशन ने मुलाकात की है पियूश गोयल निर्मला सितारामन ने मुलाकात की बीजेपी ने चुनाव आयोग के सामने चार मांगे रखी है काउंटिंग प्रोसेस के अधिकारियों की जानकारी मांगी गई है पियूश गोयल निर्मला सितारामन ने चुनाव आयोग से मुलाकात की है और साथी ये तस्वीर आप देख रहे हैं उस वक्त की ही जैसे ही वो पहुचे चुनाव आयोग और फिर चुनाव आयोग से मुलाकात की गई है दफ्तर जब वो पहुँचे ये डेलिकेशन भारती जनता पार्टी का पियुष गोयल को आप देख सकते हैं और साथ ही आप दिर्मिला सी तरमन को भी देख सकते हैं जिन्होंने चुनाव आयोग से मुलाकात की और चार मांगे रखी गई थैं भारतीय जनता पार्टी का एक शिष्ट मंडल निर्वाचन आयोग और उनके कमिशनस को मिला और हमने चार मांगे इलेक्शन कमिशन के सामने पेश की हैं हमने मांगा है और अनुरोद किया है मांगे इलेक्शन कमिशन से के वो सभी अधिकारी जो काउंटिंग प्रोसेस में लगे वे हैं उनको पूरी तरीके से counting process की जानकारियां दे, उनकी training अच्छी तरीके से की जाए और छोटी से छोटे विशय जो counting process के साथ जुड़ा हुआ है उसको बड़े कंबीरता से, गहराई से और संबल के किया जाए जिससे किसी भी प्रकार का deviation या बदलाव कोई भी station में देशपर में counting में ना हो साथ ही साथ हमने मांग रखी है कि जो counting process है और उसमें जो लोग जुड़े वे जो डेड़ करोड अधिकारी पूरे election process में जुड़े थे उसमें से जो लोग counting में जुड़े हैं उनकी और सभी counting agents की भी सुरक्षया कोई मद्यनाजर रखते वे गड़े कतम उठाए जाए